आज हम क्रिएट करने वाले हैं Decode Text Animation, या आप कह सकते हो प्रोग्रामिंग फॉन्ट animation, जिसके अंदर किसी भी कोड को डिकोड किया जाता है text animation के थ्रू। आपने मूवीज वगैरह में बहुत बार देखा होगा। प्लस इसको थोड़ा हमने कुछ effects को यूज करते हुए थोड़ा डिफरेंट क्रिएट करने की कोशिश की और रिसेंटली इस चीज को मैंने एक डिजिटल शोरूम के लिए, एक एडवर्टाइजमेंट के लिए इसको यूज किया था। तो उसी को मैं आज यहाँ पे कुछ अलग तरीके से क्रिएट करके आपको दिखा रहा हूँ। बेसिक तरीका जो आप सभी अपने प्रोजेक्ट्स में यूज कर सकते हो और पैसे कमा सकते हो अगर उसको स्मार्टली यूज करते हो अपने प्रोजेक्ट में। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, मैं एक एडजस्टमेंट लेयर क्रिएट कर रहा हूँ और यहाँ पे मैं इसको नाम दे देता हूँ बीजी। तो ये मेरा बीजी यहाँ पे लग गया है। अब मुझे क्या करना है, ये मेरा एडजस्टमेंट लेयर आपको ध्यान में रखना है। अब इफेक्ट में जा रहा हूँ, इफेक्ट में जाने के बाद मैं यहाँ पे जाऊंगा जनरेट के अंदर और मेरे पास यहाँ पे ऑप्शन रहता है ग्रिड का, तो मैंने यहाँ पे ग्रिड अप्लाई कर दिया है। अब मुझे ग्रिड का शेड सबसे पहले तो चेंज करना है क्योंकि डिजिटल है कोडिंग के हिसाब से, तो मैं यहाँ पे ग्रीन शेड कुछ इस हिसाब से चूज कर रहा हूँ। अब उसके बाद मुझे क्या करना है, यहाँ पे प्रॉपरली मुझे स्क्वायर चाहिए ना कि रेक्टेंगल। तो यहाँ पे मैं जो ग्रिड के अंदर ऑप्शन है साइज फ्रॉम, यहाँ पे कॉर्नर पॉइंट की जगह पे मैं चूज करने वाला हूँ विड्थ एंड हाइट स्लाइडर्स। जैसे मैंने ये चूज किया तो आप देख रहे हो ये दो ऑप्शन यहाँ पे मेरे पास अभी अनेबल हो चुके हैं। अगर ये कॉर्नर पॉइंट रहता है तो यहाँ पे ये दोनों ऑप्शन क्या रहते हैं आपके डिसेबल रहते हैं। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे इसको क्या कर दिया, अनेबल कर दिया है। सबसे पहला काम यहाँ पे जो बॉर्डर वाला ऑप्शन है मैं इसको अभी के लिए 3 कर देता हूँ ताकि कुछ इस हिसाब से थोड़ा थिनर हो जाएगा एजेस जो इसका है या जो लाइंस बनी हुई है इसकी ग्रिड की। अब उसके बाद यहाँ पे मुझे सबसे पहले तो इसको एनिमेट करना है जो विड्थ एंड हाइट है उसका। तो पहले वैल्यूज दोनों की सेम रहनी है क्योंकि मुझे स्क्वायर चाहिए। तो अभी वैल्यूज क्या होगी, प्रॉपर एक स्क्वायर बन गया 32 बाय 32। ठीक है, तो अब मुझे क्या करना है, इन दोनों को मुझे एनिमेट करना है। तो मैंने यहाँ पे की दे दिया है 0 नंबर फ्रेम के ऊपर। यहाँ से मैं ऑलमोस्ट चलता हूँ 3 सेकेंड के ऊपर और यहाँ पे वापस मैं क्या कर रहा हूँ कि इसका जो विड्थ है वो I think यहाँ पे भी हम सेम की अप्लाई कर देते हैं। तो यहाँ पे you press करता हूँ और सेम वैल्यूज की की मैं यहाँ पे अप्लाई कर देता हूँ। ओके, और यहाँ पे स्टार्टिंग में इसका वैल्यू मैं बढ़ा देता हूँ, almost like maybe 80 by 80 will be good enough. Let's see that. Okay, ये सही रहेगा। आगे जाके चाहेंगे तो हम इसको चेंज भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे आने के बाद मैं 1 2 3 4 5 फ्रेम आगे जा रहा हूँ और यहाँ पे भी मैं क्या कर रहा हूँ, की अप्लाई कर देता हूँ। अब एट the and चले जाते हैं यहाँ पे और वापस मैं इसकी वैल्यू क्या करना चाहता हूँ कि भाई ये 80 था, यहाँ पे I think yes it's good enough, 32 is सही है। यहाँ पे इसकी वैल्यू मैं करता हूँ 50 बाय 50 के थोड़ा स्केल अप होने वाला है। तो ये animation यहाँ पे जनरेट होगा। दूसरा चीज मुझे क्या चाहिए कि इसके अंदर और एक मुझे थोड़ा क्या चाहिए कि वीगलीनेस चाहिए, बराबर है। तो ये जनरेट करने के लिए मैं क्या करूँ, यहाँ पे जो ग्रिड का एंकर वाला ऑप्शन है तो यहाँ पे मैं उसकी स्टॉप वॉच के ऊपर ऑल्ट करके क्लिक कर देंगे ताकि एक एक्सप्रेशन बॉक्स हमारे टाइमलाइन पैनल में ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे मैं उसको एक एक्सप्रेशन दे देता हूँ टाइम इंटू 24 या 25, जो भी आपको देना है आप दे सकते हो अपने हिसाब से। आपको सॉरी नहीं, मुझे ये एग्जैक्टली नहीं करना है, विगल के लिए हमारा एक्सप्रेशन रहेगा। ओके, विगल माइंड में कुछ और भी चलता रहता है, text animation के लिए कुछ सोच रहा था तो दिमाग में ये भी आएगा। एनीवेज ये होता है भाई, जैसे आर्टिस्ट काम करते हैं ना, एक साथ बहुत सारी चीजें दिमाग में चलती रहती है, आगे क्या करना है। ओके, तो यहाँ पे मैं कुछ अप्लाई कर रहा हूँ 30 और बाय 20, तो ये मैंने यहाँ पे अप्लाई कर दिया है। तो अब क्या होगा कि भाई ये टोटली एक विगलनेस जनरेट होता हुआ जाएगा रैंडमली। ये क्या होगा, विगली इफेक्ट जनरेट करेगा। अगर आप देखोगे यहाँ पे तो एक हल्का सा क्या होगा, आपको विगलनेस यहाँ पे जनरेट होते हुए दिखेगा। ओके, यहाँ पे कुछ इश्यू हुआ है, yes, what is the issue. यहाँ पे चलते हैं, यहाँ पे मैंने एक्सप्रेशन सही टाइप किया बट बीच में कॉमा चाहिए हमें। Yes, now it will be work. देखो यहाँ पे एक आइकॉन आ गया था ट्रायंगल का येलो वाला, so now it work, you can see that. और एक अच्छा खासा विगलनेस यहाँ पे जनरेट हो रहा है जो हमें चाहिए था। तो इतना तक हमारा काम हो चुका है। अब इसके ऊपर क्या करने वाला हूं मैं, इसी लेयर को सिलेक्ट करते हैं, यहाँ पे रेक्टेंगल शेप टूल में चलते हैं और यहाँ पे इलिप्स टूल सिलेक्ट कर लेते हैं सबसे पहले। उसके बाद इलिप्स टूल के ऊपर यहाँ पे आपको डबल क्लिक करना है, लेयर को सिलेक्टेड रखना है। तो उसके ऊपर क्या होगा, एक मास्क जनरेट हो जाएगा। अब मुझे क्या करना है, मास्क जनरेट होने के बाद अगर आप इसको इन्वर्ट करते हो तो ऐसा हो जाएगा। तो मुझे ऐसा नहीं, बिल्कुल इससे उल्टा चाहिए। और यहाँ पे आप चाहो तो ये भी कर सकते हैं, and then you can increase the feather of the mask. ये आपके ऊपर है कि आपको इफेक्ट कैसा चाहिए, ठीक है भाई। एजेस के ऊपर एकदम शार्प है, यहाँ पे एकदम क्या हो रहा है वो लाइटन होते हुए जा रहा है। तो मैं थोड़ा और इंक्रीज करता हूँ सपोज इसको, तो कुछ इस हिसाब से ये दिखेगा। अगर मैं इसको इन्वर्ट हटा देता हूँ तो ये कुछ इस हिसाब से दिखेगा। So it depends on you कि आपको कैसा इफेक्ट चाहिए, उस हिसाब से आप क्या करोगे, यहाँ पे अप्लाई करोगे। मैं थोड़ा यहाँ पे वैल्यू कम करता हूँ guys. Okay, so that is look good, मेरे लिए ये बिल्कुल सही है, मुझे ये थोड़ा अच्छा लग रहा है। आगे आप अपने हिसाब से चेंजेस कर सकते हो गाइस। ओके, अब मुझे क्या करना है कि भाई इतना तो मेरा रेडी हो चुका है यहाँ तक का animation. अब मुझे मेरा टेक्स्ट रेडी करना है। दूसरी चीज, आप यहाँ पे इसके ऊपर glow effect भी अप्लाई कर सकते हो if you required, अगर आपको लगता है तो। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ, मेरा टेक्स्ट टूल सिलेक्ट करता हूँ और मेरा यहाँ पे जो मेन title है वो मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ टेक्स्ट डिकोड। तो इसके लिए मैं फॉन्ट यूज कर रहा हूँ लैक्टोन फॉन्ट। ये कमर्शियली भी यूज करने के लिए फ्री फॉन्ट है, आप टाइप करो गूगल सर्च पे जाके आपको ये फॉन्ट्स मिल जाएंगे, तो आप ये यूज कर सकते हो। प्रोग्रामिंग फॉन्ट के लिए ये फॉन्ट यूज होते हैं ज्यादातर। ओके, तो सबसे पहले तो मैं इसका एंकर पॉइंट सेंटर में कर देता हूँ। दूसरी चीज, इसको अलाइन कर देते हैं कंपोजिशन के सेंटर में। तो ये यहाँ पे ऑलमोस्ट हो चुका है। अब मुझे क्या करना है, इसको एनिमेट करना है।
जो हमारा कोडिंग वाला text animation, डिकोडिंग वाला text animation, वो हमें यहाँ पे क्या करना है, जनरेट करना है। तो उसके लिए मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे सबसे पहले जाएंगे, ओपन करेंगे टेक्स्ट लेयर को, एनिमेट में जाएंगे और यहाँ पे मैं अप्लाई करने वाला हूँ कैरेक्टर ऑफसेट। अब कैरेक्टर ऑफसेट में जाने के बाद यहाँ पे आपको जो ऑप्शन मिल रहा है एनिमेटर जो जनरेट हुआ है, तो आप यहाँ पे नेमिंग कर सकते हो कि ऑफसेट बराबर, और मैं यहाँ पे नाम देता हूँ कैरेक्टर। तो ये क्या रहता है, आपको आइडिया रहेगा आपने कौन सा एनिमेटर यहाँ पे अप्लाई किया। इसके अंदर जो कैरेक्टर ऑफसेट का यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल रहा है, उसमें आपके पास यहाँ पे स्टॉप वॉच रहता है, उसके ऊपर ऑल्ट करके आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आप वैल्यू दे दो टाइम इनटू, आपको जो चाहिए उस हिसाब से आप वैल्यू दे सकते हो। गाइज मैं यहाँ पे 24 की वैल्यू दे रहा हूँ, तो आपने देखा मेरे दिमाग में जो चल रहा था वो यही था। अब क्या होगा भाई कि भाई इसको स्टार्ट करने का देख रहे हो ये कुछ इस हिसाब से एनिमेट होते हुए दिख रहा है, बस स्टार्टिंग में मेरा मेन वर्ड दिख रहा है डिकोड, जो मुझे नहीं देखना है। प्लस यहाँ पे ये क्या होगा, कंटिन्यूसली चलता रहेगा, एंड पे खत्म नहीं हो रहा है। मुझे क्या करना है कि डिकोड मतलब क्या होना चाहिए, रेंडमली अल्फाबेट एनिमेट होते हुए जा रहे हैं और एट the and क्या कर रहे हैं, वो मेरे मेन वर्ड को, मेरे मेन title को रिवील करते हैं, मतलब डिकोड करते हैं, ठीक है ना। तो वो इफेक्ट चाहिए, तो उसके लिए अभी मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ तक का तो हमारा animation हो चुका है गाइस। अब ऑलमोस्ट 3 सेकंड के बाद मुझे क्या करना है, इसको डिकोड करना स्टार्ट करना है। तो यहाँ पे आपको जाना है रेंज सिलेक्टर के अंदर और यहाँ पे मैं एंड की वैल्यू कर देता हूँ 0 गाइस यहाँ पे। तो देखो ये डिकोड वाला वर्ड आ गया है। यहाँ से पेज डाउन और 1 2 3 4 5 फ्रेम में आगे जा रहा हूँ और इसको वापस 100 कर रहा हूँ, but still we are not getting result. Reason, यहाँ पे आपको स्टार्ट की वैल्यू चेंज करनी पड़ेगी, एनिमेट नहीं करनी है बट वैल्यू चेंज करनी पड़ेगी। तो अगर मैं यहाँ पे 100 कर देता हूँ तो अब देखो ये डिकोड वाला एंड में आ गया, बस स्टार्टिंग में क्या होगा, हमारा वो टेक्स्ट यहाँ पे नहीं दिखेगा। तो यहाँ से ये स्टार्ट हो रहा है डिकोड का मेरा। Okay, it's going good enough, यहाँ पे वो बिल्कुल स्टार्ट होते हुए जा रहा है। Okay, that is good. और I think let me change the value from over here. Okay, is 0 यहाँ पे है, और अगर मैं यहाँ पे इसको 100 रखूं, ठीक है, not that's good enough. Okay, और स्टार्टिंग में चले आते हैं। अगर मैं थोड़ा इसको ऑफसेट कर दूं, okay that is good enough. तो यहाँ पे मैं इसको एज it is ही रख रहा हूँ अभी के लिए, make it a 0 over here. ये यहाँ पे हो चुका है। एडवांस में चलते हैं और यहाँ पे मैं स्मूथनेस को कर देता हूँ 0, मुझे स्मूथनेस नहीं चाहिए बिल्कुल भी। So that is as it is. यहाँ पे अमाउंट में अंदर भी आप चेंज करना चाहो तो अपने animation के हिसाब से कर सकते हो, बट मुझे स्मूथनेस 0 नहीं चाहिए, ठीक है। तो ये मेरा यहाँ पे हो चुका है। अब जब यहाँ से एक फ्रेम से आगे से स्टार्ट होता है, ऑलमोस्ट मैं अगर एक फ्रेम आगे चला जाऊं तो ये वर्ड चेंज हो जाता है। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ से इसको ट्रिम कर दे रहा हूँ, तो स्टार्टिंग से ये दिखेगा नहीं मेरा और एकदम से ये दिखना स्टार्ट होगा। तो एक दो फ्रेम हम आगे चले जाते हैं और यहाँ से मैंने इसको ट्रिम कर देना है, ठीक है। तो ये animation कुछ इस हिसाब से जनरेट होते हुए जाएगा और यहाँ पे ये स्टेबल होगा। अब दूसरी चीज, इसी लेयर को वापस से सिलेक्ट करते हैं, टेक्स्ट लेयर को। यहाँ पे भी मैं इसका कलर क्या करने वाला हूँ, चेंज करने वाला हूँ। तो इसको भी ग्रीन शेड चूज करेंगे और प्रॉपरली कुछ इस हिसाब से मैंने ये शेड यहाँ पे चूज कर लिया है डिकोड का।
दूसरी चीज, अब इसके ऊपर मैं इफेक्ट में जा रहा हूं और मैं स्टाइलाइज में जाऊंगा और यहाँ से glow effect अप्लाई करता हूं इसके ऊपर। सबसे पहले मैं क्या करूँ, यहाँ पे थ्रेशोल्ड कम करते हुए जा रहा हूँ, तो आप देख रहे हो उसका हल्का सा शेड चेंज होते जा रहा है, थोड़ा सा येलो टोन आते हुए जा रहा है, तो which is better for me. Radius थोड़ा ग्लो का मैंने यहाँ पे बढ़ा दिया है, that's good enough. और थोड़ा इसका इंटेंसिटी भी मैं यहाँ पे इंक्रीज कर रहा हूँ 1.3 के आसपास, तो ये कुछ अभी बेटर लग रहा है। इस हिसाब से क्या हो रहा है, मेरा कोडिंग animation यहाँ पे जनरेट हो रहा है। So that's look good, better लग रहा है यहाँ तक का हमारा काम। अब इस टेक्स्ट को भी मुझे एनिमेट करना है, तो सबसे पहले तो नीचे वाले लेयर को सिलेक्ट करके you press करते हैं। अब चले जाते हैं यहाँ पे। अब इसका जो मेन है स्केल एनिमेट करना है मुझे, तो यहाँ पे मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ और स्केल वैल्यू में क्या कर रहा हूँ, थोड़ा बढ़ा देता हूँ, ऑलमोस्ट कुछ 151 के आसपास है, यहाँ पे आएगा वो। और वापस इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, 100 जो एग्जैक्टली था वो। <coughs> सेम यहाँ पे भी इसका वैल्यू 100 ही रहेगा, तो इसकी को मैं यहाँ पे वापस अप्लाई कर देता हूँ और वापस यहाँ पे जब जाएगा तो हल्का सा ये बढ़ेगा, ज्यादा नहीं, बट इतना 151 तक नहीं जाएंगे हम लोग, 135 ओके यहाँ तक का इनफ रहेगा। So that's good enough. तो ये भी animation हमारा यहाँ पे जनरेट होते हुए दिख रहा है आपको, बेटर तरीके से ये चीज हो चुका है, टेक्स्ट एनिमेट हो चुका है हमारा, डिकोड वाला जो मेन text animation था वो भी यहाँ पे जनरेट हो चुका है। अब थोड़ा इसको और वेरिएशन देते हैं गाइस, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, कंट्रोल वाई करके एक ब्लैक सॉलिड भी क्रिएट करता हूँ, ओके करते हैं। और यहाँ पे मैं क्या करने वाला हूँ, इसके ऊपर की मास्क अप्लाई करता हूँ ब्लैक सॉलिड के ऊपर। ओके, इसको इन्वर्ट कर देते हैं यहाँ पे। और मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, इसका फेदर यहाँ पे इंक्रीज करते हुए जा रहा हूँ, बट एक लिमिटेशन तक। तो मुझे कुछ ऐसा अजीब सा, but it's looking really nice, मुझे थोड़ा ये सही लग रहा है। प्लस इसका स्केल थोड़ा मैं इंक्रीज कर देता हूँ ताकि एक एज तक दिखे, तो हाँ ये एक बेटर इफेक्ट जनरेट कर रहा है। अब वापस मैं क्या कर रहा हूँ, एक और एडजस्टमेंट लेयर यहाँ पे क्रिएट कर रहा हूँ और यहाँ पे ये मेरा रहेगा टेक्सचर इफेक्ट, तो मैं इसको नाम दे देता हूँ टेक्सचर इफेक्ट, बराबर है। और इसके लिए मैं यूज करने वाला हूँ, यहाँ पे इफेक्ट में चलते हैं, स्टाइलाइज में चलते हैं और मैं अप्लाई करूंगा रफन एजेस। तब जैसे ही मैंने अप्लाई किया, देखो यहाँ से बहुत सारी चीजें, मतलब मेरी मेन जो यहाँ पे effects वगैरह दिख रहा था वो गायब हो रहा है। Not an issue. मैं यहाँ पे वैल्यू अप्लाई करता हूँ 3 का, तो you can see that थोड़ा मेरे पास यहाँ पे वापस आ रहा है। थोड़ा और इसको बढ़ाता हूँ मैं यहाँ पे। अब थोड़े चेंजेस और करने पड़ेंगे। Let me change something. मैंने कॉम्प्लेक्सिटी यूज कर ली, edge sharpness, stretch width, okay, scale थोड़ा चेंज करके देखते हैं। नहीं, ये मेरे लिए सही था जो 100 था वही। Okay, good enough. Edge sharpness is good. इसको मैं 2 के आसपास लेके देखता हूँ। Yes, it is also coming over here. Let's hide this one once. Okay, that is good enough. ये भी सही जा रहा है मेरे लिए। और इसके ऊपर जो हमने इफेक्ट अप्लाई किया है, मास्क इसका ओपन करते हैं। Let's open the Mask over here, अगर इसका इन्वर्ट हटा दें तो यहाँ पे ये बेटर तरीके से मेरे को दिख रहा है, दिख रहा है आपको। So let's go with this one. यहाँ पे फेदर मैं ऑन करता हूँ, थोड़ा इंक्रीज करते हैं फेदर को, not this much, okay good enough, good enough, good enough. हाँ भाई, तो ये यहाँ तक दिख रहा है। अब टेक्सचर वाला जो इफेक्ट है तो मैं यहाँ पे कॉम्प्लेक्सिटी को थोड़ा कम करते हुए जाएंगे हम लोग, 6 is good enough. इसको थोड़ा मैं और कम करता हूँ यहाँ पे वैल्यू को, जो मेरा रफनेस का वैल्यू है उसको। Okay, so you can see that it's getting my result almost over here. तो यहाँ पे ये प्रॉपर रिजल्ट मेरे लिए लेके आ रहा है। चाहो तो आप क्या करोगे, इसको मैं यहाँ पे लेके चला जाता हूँ नीचे की तरफ, तो आप देख रहे हो कुछ ऐसा अमेजिंग सा इफेक्ट मेरे लिए जनरेट कर रहा है। <coughs> नाउ हमारा Decode Text Animation यहाँ पे जनरेट हो चुका है, प्रोग्रामिंग फॉन्ट इफेक्ट यहाँ पे जनरेट हो चुका है। अगर आपको ये ट्यूटोरियल पसंद आता है और मेरी क्रिएटिव आइडियाज आपको पसंद आते हैं तो लाइक पे क्लिक जरूर कर देना, लाइक बटन पे, चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करना अगर आप नए हैं तो, प्लस बेल आइकन पे क्लिक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा गाइस, ताकि आपको आगे आने वाले हर एक ट्यूटोरियल और अपडेट्स के बारे में नोटिफिकेशंस मिलते रहे गाइस। और इसको शेयर जरूर करना अपने दोस्तों के साथ जो ये सॉफ्टवेयर सीख रहे हैं, तो उनको भी काफी कुछ हेल्प मिलेगा अपने कैरियर को ग्रो करने में। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, गुड बाय।